हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एकदम स्पेशल नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ। जब कभी भी कुछ अच्छा चटपटा खाने का मन कर रहा हो तो इस नाश्ते को बना सकते हैं। एकदम हेल्दी है और काफ़ी कम तेल में बन के रेडी हो जाता है, ना कि बराबर तेल। यदि कोई तेल खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप इस रेसिपी को आसानी से बना सकते हो। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। तो आज हम इस रेसिपी को बनाएंगे सूजी से। उसके लिए क्या करना है, एक कप सूजी लेना है। नॉर्मल जो सूजी हमारे घरों में रहती है वही है। यदि बारीक वाला है तो बारीक वाला भी ले सकते हो, यदि मोटा वाला है तो मोटा वाला भी। तो अब इस सूजी में क्या करेंगे, डालेंगे दही। दही यदि खट्टा है तो आप दो चम्मच डालें और यदि खट्टा नहीं है तो फिर आप तीन चम्मच भी डाल सकते हो। और साथ में ही डाल देंगे नमक। दही बहुत ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि गर्मी के सीज़न में मीन्स एक अलग तरीके की खटास आ जाती है, इसीलिए। तो आप क्या करेंगे, आधा कप पानी लेंगे और पानी डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। स्टार्टिंग में आप आधा कप पानी डालोगे ना तो थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा, तो इस बात का ध्यान रखना है। यदि गाढ़ा हो जाएगा तो फिर से थोड़ा सा पानी डाल दें। तो अभी आप देख सकते हैं थोड़ा सा ये गाढ़ा लग रहा है क्योंकि सूजी फूलेगा तो और गाढ़ा हो जाएगा और सूजी को फूलने के लिए भी थोड़ा सा पानी डालना ज़रूरी है। तो अब इसमें फिर से थोड़ा सा पानी डालेंगे और डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब ये सूजी पूरी अच्छी तरह से घुल गया है तो अब इसे ढक के आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। जब तक सूजी फूल रहा है तब तक क्या करेंगे, एक स्टफिंग बनाएंगे चटपटा सा। उसके लिए क्या करेंगे, दो चम्मच तेल डालेंगे और तेल को गर्म होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। तो तेल गर्म हो गया तो इसमें आधा चम्मच जीरा डालेंगे और जीरा को कुछ देर के लिए क्रैकल होने के लिए छोड़ देना है। जीरा क्रैकल हो गया है तो अब इसमें डालेंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची। डाल के अच्छी तरह से भूनेंगे। ज़्यादा देर नहीं भूनना है, हल्का सा भूनेंगे कि इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाए, क्योंकि यदि आप ज़्यादा कलर इसका चेंज करेंगे तो टेस्ट थोड़ा सा डिफरेंट हो जाएगा, तो इस बात का ध्यान रखना है। तो अब इसमें साथ में ही डाल देंगे पाँच से छः पीस करी पत्ता। करी पत्ता को क्रैकल होने के लिए फिर से छोड़ देंगे। करी पत्ता को क्रैकल होने में टाइम नहीं लगता है, बहुत जल्दी हो जाता है। तो सभी चीज़ क्रैकल हो गई है, आप देख सकते हो थोड़ा सा कलर चेंज हो गया है। तो अब इसमें डालेंगे कुछ कटी हुई सब्जियां। तो आज मैं यहाँ पे ली हूँ थोड़ा सा पत्ता गोभी, एक छोटे साइज़ का प्याज, थोड़ा सा शिमला मिर्ची। आप चाहें तो अपने पसंद का और भी सब्ज़ी ले सकते हो। साथ में ही मैं ले रही हूँ थोड़ा सा गाजर। गाजर को हमने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है, थोड़ा सा ही हमने लिया है क्योंकि अभी के सीज़न का सब्ज़ी ना बहुत ज़्यादा गलता नहीं है, इस बात का ध्यान रखना है। आप चाहें तो इसमें पनीर भी डाल सकते हो, फूल गोभी डाल सकते हो, ब्रोकली डाल सकते हो, जो सब्ज़ी है वो डाल दो। तो साथ में ही डाल देंगे थोड़ा सा नमक। नमक डालने से सब्ज़ी बहुत जल्दी गलती है। और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। साथ में ही डालेंगे आधा चम्मच पाव भाजी मसाला। यदि आपके पास पाव भाजी मसाला है तो डालें, नहीं है तो कोई बात नहीं। और एक कटा हुआ टमाटर डालेंगे और बाइंडिंग के लिए एक पीस उबला हुआ आलू। आलू डालने से क्या होता है कि बाइंडिंग बहुत ही अच्छा मिलता है सब्जी को। अब डाल के अच्छी तरह से मिक्स भी करेंगे, भूनेंगे भी कि टमाटर अच्छे से गल जाए और आलू भी मैश हो जाए, क्योंकि हमने हाथ से आलू को रफली मैश किया है तो कुछ बड़े-बड़े पीसेस भी हैं।
अब एकदम सिंपल सा चटपटा सा मसाला बन के रेडी हो गया है। तो अब क्या करेंगे, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। जब तक हमने आलू का मसाला बनाया तब तक ये सूजी भी पूरी अच्छी तरह से फूल गया, आधा घंटा भी हो गया। फूलने के बाद आप देख सकते हैं टेक्सचर सूजी का चेंज हो गया है, थोड़ा सा गाढ़ा भी हो गया है एकदम और चिकना भी लग रहा है। तो अभी थोड़ा सा गाढ़ा है तो क्या करेंगे, थोड़ा सा चम्मच से पानी डालेंगे, करीबन दो चम्मच, और साथ में डालेंगे एक चौथाई चम्मच खाने का सोडा, जिसको बेकिंग सोडा कहते हैं। डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें इनो भी डाल सकते हैं, इनो डालने से भी एकदम फूला फूला बनेगा नाश्ता ये। लेकिन यदि आपके पास इनो नहीं है तो खाने का सोडा भी डाल सकते हो। तो अब ये सूजी का घोल बन के रेडी हो गया। मैं आपको इसका टेक्सचर दिखाती हूँ, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं और पतला भी नहीं है। अब क्या करेंगे, इडली स्टैंड लेंगे। इडली स्टैंड में हल्का सा तेल लगा के चिकना कर लेंगे और छोटे साइज़ का चम्मच से थोड़ा थोड़ा घोल डालेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, मीन्स बड़े साइज़ का नहीं बनाना है, पतला पतला बनाना है, छोटे छोटे साइज़ का। तो बस इसी तरह से सारे स्टैंड में इडली के घोल को डाल देंगे। तो हमने सारे स्टैंड में डाल दिया है। तो बस नॉर्मल तरीके से जैसे इडली बनाते हैं भाप में वैसे बना लेंगे। तो हमने अब इसे इडली स्टैंड में डाल दिया है। अब इसे कवर करके 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट में अच्छी तरह से बन जाएगा। तो 10 मिनट हो गया है, हमने कवर हटा लिया, बहुत ही अच्छी तरह से बन गया है, पतला पतला बना है लेकिन फूला फूला बना है। तो अब निकाल के ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ना है। तो हमने इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दिया था, पूरी अच्छी तरह से ठंडा हो गया है। ठंडा होने के बाद आप देख सकते हो बहुत ही अच्छा एकदम सॉफ्ट बना है। तो आप देख सकते हैं हमने दो पीस को निकाल लिया है, तो सारे को इसी तरह से निकाल लेंगे। अब क्या करना है, एक पीस लेंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा आलू को स्टफिंग जो हमने बना के रखा है ना सब्जी वाली, उस स्टफिंग को इस तरह से फैलाएंगे और इसके ऊपर एक पीस जो दूसरा पीस इडली है इस तरह से रख देंगे और हल्का सा प्रेस कर देंगे बस। अब इसी तरह से बाकी का भी बना के रेडी कर लेंगे। तो अब क्या करेंगे, इडली को हल्का सा सेकेंगे थोड़ा सा तेल में। तो उसके लिए सरसों का तेल लेंगे, तेल को गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। तो तेल गर्म हो गया है, तो अब इसमें थोड़ा सा राई डाल देंगे। यदि सरसों है तो सरसों भी आप डाल सकते हो। अब आप सोच रहे होंगे तवा कितना गंदा है, तो मैं ये आयरन वाले तवे की यूज़ कर रही हूँ, इसीलिए थोड़ा सा गंदा है। अब इसमें थोड़ा सा करी पत्ता डाल के क्रैकल होने के लिए छोड़ देना है। तो अब ये क्रैकल भी हो गया है। तो अब क्या करेंगे, जो इडली को हमने रखा है ना स्टफिंग डाल के, अब इस तरह से डाल देंगे तवे के ऊपर और डाल के अच्छी तरह से सेकेंगे। तो अब एक साइड सीख चुका है तो अब इसे पलट लेते हैं और दूसरे साइड भी सेम इसी तरह से पलट लेंगे। तो अभी दोनों साइड अच्छी तरह से सीख चुका है, इतना ही सेकना है। अब इसे निकाल लेते हैं और बाकी का भी सेम इसी तरह से सेक लेंगे। तो आप इस तरह से एक बार में चार पीस भी सेक सकते हो। मैं अभी चार पीस सेक रही हूँ। यदि आपके घर में कोई गेस्ट आ रखे हैं तो इस नाश्ते को आसानी से बना सकते हो। तो अब ये एकदम स्टफिंग वाला इडली बन के रेडी हो गया है। देखने में ज़ोरदार है, खाने में बहुत ही टेस्टी। आप किसी भी चटनी के साथ बना के खा सकते हो। यदि कोई गेस्ट आ रहे हैं तो भी बना के खा सकते हो। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।